नमस्कार योग जर्णी में मैं मदू चौधरी आपका स्वागत करती हूँ आज का वीडियो उन सभी के लिए है जिने हाई ब्लेट प्रेशर की प्राब्लम रहती है उच्छ रक्तिचाप हाईपर्टेंशन की प्राब्लम है आपको रोजाना ये एक प्राणायाम जरूर करना है पांच मीनेट अगर आप चंद्रवेदी प्राणायम करते है तो कोई कारण नहीं कि आपकी ब्लड प्रेशर नॉमल होने लगता है चंद्रवेदी प्राणायम करने से शरीर में शीतलता आती है आपका मन प्रसंद हो जाता है यह आपको मानसिक शांती पहुचाता है यह आपकी शरीर में पित्त को कम करता है आपकी मैमरी बढ़ाने में भी प्राणायम बहुत उपयोगी है जिनका ब्लड प्रेशर लो रहता है वो इस प्राणायम का प्यास जाता है तो यह बहुत ही कूलिंग एफेक्ट देता है आपको कैसे करना है देख लेते हैं साथ में आपको एक हाथ से मुद्रा बना लेनी है ग्यान मुद्रा और इसे अपने कोटने पर रख देना है आप जमीन पर बैठ कर या चेयर पर बैठ कर जहां भी कर रहे हैं सिर्फ अपनी का मर्सीदी रखें बहुत आराम आराम से सांसे लेना एकदम रिलाक्स होकर और मन में भाव कि मेरे सारे रोग ठीक होते जा रहे हैं ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो रहा है मन शांत हो रहा है रिलेक्सेशन को फील करते हुए जब आप इस प्राणायम का भ्यास करेंग तो 8-10 राउंड करते करते ही आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाएगा आप प्राणायम से पहले और बाद में अपना ब्लड प्रेशर चेक करके देखें आपको तुरंद रिजल्ट पता लगीगा आईए कुछ राउंड्स मेरे साथ करें ताकि आप अच्छे से इसे स सांस लें और राइट से छोड़ दें फिर से लेफ्ट से सांस लें राइट से छोड़ें करते रहें इन्हेल थू लेफ्ट एक्सेल थू राइट इन्हेल थू लेफ्ट एक्सेल थू राइट फिर से लेफ्ट से सांस लें राइट से छोड़ें इन्हेल एक्सेल वन लास्टाइम और एक्सेल रिलाक्स बस इसी तरह से आपको रोजाना कम से कम पांच बनिट चंद्रभेदी प्रानायम करना हैं। इसके अलावा आप इस प्राणयाम को रात को भी कर सकते हैं, या जिस वक्त भी आपको अनीजिनेस लग रही है, आपको लग रहा है कि बहुत स्ट्रेस हो रहा है, आपको चिंता हो रही है, एंग्जाइटी हो रही है, या बीपी हाई लग रहा है, उस वक्त भी आप इस प्र आल्रकेट, नमस्कार.